हेलो बच्चों, welcome back to Veda academy. तो आज की अपनी इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं most important and awaited series. बेटा इस सीरीज में हम अपने science की बुक के हर एक चैप्टर के जो प्रीवियस ईयर में आए हुए MCQs हैं और उसमें से भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs हैं उनको सॉल्व करने वाले हैं। तो आज की अपनी क्लास फर्स्ट क्लास है और इसमें हम सबसे पहले जो हमारा फर्स्ट चैप्टर है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, उसके जो प्रीवियस ईयर में जितने भी MCQs आए हैं वहां से मैंने top 20 MCQs निकाले हैं आपके लिए, जो आपके अपकमिंग board एग्जाम में आपकी बहुत बहुत ज्यादा मदद करने वाले हैं। सो, जब आप ये 20 MCQs आज की क्लास में कर लोगे तो मैं गारंटीड कह सकती हूँ कि आपको एक कॉन्फिडेंस फील होगा अपने में कि आपने वो 20 MCQs लगाए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट थे। तो आज की अपनी सीरीज जो है स्टार्ट होती है with first chapter chemical reactions and equations से। तो आप समझ गए हैं कि इस सीरीज की क्या इंपॉर्टेंस है। क्लास को पूरा जब आप कंप्लीट करोगे तो अच्छी लगेगी तो उसको आप कमेंट में मुझे बताओगे कि आप इसमें और क्या चाहते हो ऐड ऑन करना, करवाना, और साथ में आप क्या चाहते हो आ, लाइक कौन सी और ऐसी चीज़ें हैं जो सीरीज़ के फॉर्म में या आ, किसी वीडियो के फॉर्म में मैं आप तक शेयर करूं, तो आप मुझे बताओगे। सो स्टार्ट करते हैं बिना किसी डिले के। I am your science expert Pratibha. और बच्चों यहाँ पर बात कर लेते हैं कि अगर आपको इस पूरी सीरीज में इस पूरी सीरीज में कोई डाउट आता है या फिर आपको इसके नोट्स चाहिए हैं तो आप क्या करेंगे। तो आपके पास में आपका टेलीग्राम ग्रुप है जिसमें आपको लिंक पता है आपका क्या है, वेदा टेन ई जो है वो आपका लिंक है, Veda ten E, T dot M E slash Veda ten E. तो class 10th English medium का science का ये आपका टेलीग्राम ग्रुप है बेटा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर आपको क्विज मिलेंगे, पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, यहाँ पर आपको डिस्कशन मिलेगा, यहाँ पर आपके डाउट सॉल्व हो सक हो, हो पाएंगे। और इसके अलावा आपके पास अपनी वेदा ऐप है जिस पर आपको बहुत कमाल के फीचर्स मिल रहे हैं। अभी तक आपने देख ली होगी उस ऐप, उस, उस ऐप के फीचर्स को आपने देखा होगा, नहीं देखा है तो और नहीं डाउनलोड करी है तो वे, आप वेदा ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो इसी के साथ में आज अपनी सीरीज में आगे बढ़ते हैं फर्स्ट चैप्टर के साथ में। और फर्स्ट चैप्टर हमारा ये बेटा ध्यान से इसको नोट कर सकते हो आप, इसे इरेज कर देती हूं मैं अब।
तो अपने फर्स्ट चैप्टर में हमारे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट top 20 questions हैं वो कौन से हैं, तो वहाँ आपको कुछ ये जो MCQs है वो मैं आ, मैंने निकाले हैं प्रीवियस ईयर से, वहाँ से मैंने निकाल करके यहाँ पर मैं लेकर के आई हूँ। तो फर्स्ट Question क्या है, चलो ये देखते हैं। Question नंबर वन कहता है कि C six H twelve O six plus six O two gives six C O two and six H two O. ये एक रिएक्शन आपको दे दी गई, बहुत जानी हुई और पहचानी हुई रिएक्शन आपको नजर आ रही है। बहुत सारे बच्चे कमेंट करके बता सकते हैं कौन सी रिएक्शन है। तो दिया है कि the above reaction is an, और आगे दे दिए हैं चार ऑप्शंस। बोल रहे हैं कि क्या ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, क्या ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है, क्या ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, या फिर ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। अब अगर आपने कमेंट कर दिया है तो लेट मी एक्सप्लेन यू कि ये जो रिएक्शन है वो कौन सी रिएक्शन है। ये रिएक्शन है जब ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ में कंबाइन करके कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का फॉर्मेशन करता है, और इस प्रोसेस में और इस रिएक्शन में आपने पढ़ा होगा कि लॉट ऑफ हीट जो है ना वो रिलीज होती है। तो यहाँ पर हीट का मेन रोल है, हीट जो है वो रिलीज होती है। और आपने पढ़ा है कि जहाँ पर जिस रिएक्शन में हीट रिलीज होती हुई नजर आए, ऐसी रिएक्शन हम बोलते हैं एक्सोथर्मिक Reactions. एक्सोथर्मिक Reactions. तो ये किस टाइप की रिएक्शन हो गई? Exothermic reaction, because in this reaction heat is releases. तो यहाँ पर आपके ऑप्शन में दिया था डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, एंडोथर्मिक, एक्सोथर्मिक और न्यूट्रलाइजेशन। तो आंसर आपके पास में आ चुका है, that is option number C, exothermic reaction. Any doubt? कोई डाउट नहीं होना चाहिए। आई होप आप समझ गए होंगे कि C is the correct answer and क्यों और कैसे वो मैंने यहाँ एक्सप्लेन कर दिया। तो विद एक्सप्लेनेशन हम हर एक Question को सॉल्व करने वाले हैं इसी तरीके से। आ जाते हैं अपने Question नंबर टू पर। बेटा Question आप देख रहे हो, Question गिवन है कि which one of the following reaction is categorized as thermal decomposition reaction. Thermal decomposition reaction जैसे ही माइंड में आता है आपके, तो ये थर्मल वर्ड बहुत कुछ बता देता है। डिकम्पोजिशन Reactions क्या होती हैं वो आप जानते हो, आपने अपने चैप्टर में डिकम्पोजिशन रिएक्शन पढ़ी है जिसके अपने अपने टाइप थे, तीन टाइप से आपने और पढ़ी थी फर्दर कि कौन कौन से डिकम्पोजिशन और होती हैं, जिसमें आपने एक थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन की जो है ना पूरी प्रोसेस समझी थी। तो अब जो बची हुई दो हैं उसको आप कमेंट करके मुझे बता सकते हो, इससे आपका रिवीजन हो रहा है बेटा। इस Question में हमसे पूछा क्या गया है, इस बात पर फोकस कर लेते हैं। पूछा है कि इनमें से कौन सी रिएक्शन कैटेगराइज की जाएगी थर्मल डीकंपोजिशन रिएक्शन में। तो सबसे पहले हमें रिएक्शन को देख करके पहचानना होगा। फर्स्ट रिएक्शन है H2O aqueous solution, H2 plus O2 gas के फॉर्म में हमें मिल रहा है। क्या ये थर्मल डीकंपोजिशन रिएक्शन है? नहीं जी, ये थर्मल डीकंपोजिशन नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर थर्मल डिकम्पोजिशन ढूँढने के लिए हम क्यों ना एक बार ये समझ लें कि थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन होती क्या है, तो और आसान हो जाएगा आपके लिए। इससे पहले मैं अदर थ्री जो रिएक्शंस हैं उनको पढ़ूं। थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन, इसमें क्या होता है, थर्मल मींस हीट, तो कोई भी ऐसी रिएक्शन जिसमें सब्सटेंस डिकम्पोज हो रहा हो in the presence of heat, heat को देने पर, तो ऐसी रिएक्शन को हम कहते हैं थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन। अब इसमें ढूंढना है, फर्स्ट जो रिएक्शन है वो हीट को, हीट इसमें इन्वॉल्व नहीं होती है, मतलब हीट नहीं देनी पड़ती है, बल्कि इलेक्ट्रिसिटी के through H two plus O two में ये ब्रेक होता है। आगे चलते हैं, AgBr gives Ag plus Br two, again यहाँ पर ये थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन नहीं है, ठीक है। इस रिएक्शन में आपने देखा होगा कि जो सनलाइट है उसका मेन रोल होता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, याद होगा आपको, ऐसी रिएक्शंस को हम बोलते हैं फोटोकेमिकल डिकम्पोजिशन रिएक्शन, ठीक है। फोटो मीन्स आप जानते हो जहां फोटो यूज हो जाता है science में, मतलब इसका मतलब होता है सनलाइट से। तो सनलाइट की प्रेजेंस में AgBr और AgCl ये दोनों ही रिएक्शंस जो हैं होती हैं, याद आ गई। अब देखो फोर्थ वाले ऑप्शन पे चलते हैं। फोर्थ ऑप्शन में दिया है CaCO3 gives CaO and CO2। CaCO3 यहाँ पर जो हमें दिया हुआ है कैल्शियम कार्बोनेट, जिसको लाइमस्टोन भी बोलते हैं, ये कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3 की रिएक्शन आपने बहुत कॉमनली अपने पूरे चैप्टर में पढ़ी और इससे पहले क्लासेस में भी पढ़कर आए होंगे। तो CaO और CO2 में ये ब्रेक होता है, और कब ब्रेक होता है तो आपको ध्यान देना होगा यहाँ पर कि जब कैल्शियम कार्बोनेट डिकम्पोज होता है, एक सिंगल जो सब्सटेंस है वो ब्रेक हो रहा होता है CaO and CO2 में, तो उस टाइम पर इसको हीट की जरूरत होती है, हीट देनी पड़ती है, और हीट देने के बाद ही ये ब्रेक हो जाता है कैल्शियम ऑक्साइड और CO2 में, कार्बन डाइऑक्साइड गैस देता है। तो यहाँ पर ये जो रिएक्शन है, क्योंकि इसमें हीट इवॉल्व है, तो यहाँ पर थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन हमें देखने को मिल गई है। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्या आप समझ गए? क्लियर है? Question नंबर टू तक आपने अच्छे से समझ लिया है। अब बढ़ते हैं Question थ्री के तरफ। इसी तरह से हम अपने पूरे ट्वेंटी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। अब इसमें कई सारे कंसेप्ट आपके क्लियर होंगे, Question के साथ में कई एड ऑन चीजें जो आपको मिल रही हैं ये आपका रिवाइज करवा रही हैं जो आपका सिलेबस है वन का, चैप्टर वन का। अब Question नंबर थ्री पर आ जाते हैं। Question थ्री हमसे कह रहा है बेटा जी कि द पेयर या pairs which will show displacement reaction is या आर।
ऐसे पेयर को बताइए, यानी कि पहले से ही कह दिया है कि कोई दो हो रहे होंगे या कोई चार हो सकता है वो हो रिएक्शंस, मतलब या तो सारी होंगी या कोई दो होगा, पेयर में बताना है, पेयर ही है। तो बताओ कि the pair which will show displacement reaction is are, कौन सी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन शो करेगी। अब हमें ये जो चार ऑप्शंस दिए हैं थोड़ा सा हमें जो है ना डिटेल में जाना पड़ेगा। फर्स्ट अगर हम ऑप्शन को देखें तो हमारे पास में दिया गया है कि हमें डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन ढूंढना है। फर्स्ट रिएक्शन में NaCl सॉल्यूशन और कॉपर मेटल की बात की गई है, यानी कि NaCl के सॉल्यूशन में अगर हम कॉपर मेटल को ऐड करवाएं या कंबाइन करवाएं, कॉपर मेटल जब ऐड कंबाइन होती है NaCl से तो क्या होगा, क्या डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी। फिर आगे दिया गया है AgNO3 solution and copper metal, then दिया है Al2SO4 का whole thrice and then magnesium metal and then ZnSO4 solution and iron metal. तो इस पूरे ही ऑप्शन, इस पूरे ही क्वेश्चन के लिए अगर आपको बहुत आसानी से सॉल्व करना है तो आपको मैं एक चीज बता दूं, पांच मिनट के अंदर हम लोग रिएक्टिविटी सीरीज को एक बार फिर से ध्यान कर लेते हैं विद ट्रिक, ट्रिक के साथ में, और जिससे कि इससे बनने वाले आगे के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो भी सॉल्व होते चले जाएं और इस क्वेश्चन को भी हम सॉल्व कर लें। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए बेटा आपको याद होनी चाहिए रिएक्टिविटी सीरीज। रिएक्टिविटी सीरीज क्या है? ऐसी सीरीज जिसमें जो आपके मेटल्स हैं, ठीक है, जो आपके एलिमेंट्स हैं वो कैसे फॉर्म में अरेंज हैं, वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज हैं, decreasing order of the reactivity, इसको एक्टिविटी सीरीज भी कहते हैं। अब ये कौन सी सीरीज है, तो सबसे पहले क्यों ना ट्रिक की बात कर लें। ट्रिक हमारे पास में है, निमोनिक्स से हम लोग याद कर सकते हैं इसको, और ये ट्रिक बहुत खास है, इसको याद करके अपने पास रखना। ट्रिक है कि पॉपुलर, यहां पर लिखती हूँ, थोड़ा सा स्पेस चाहिए होगा। ट्रिक ये है बेटा, ठीक है, इसको इरेज कर दिया या स्पेस हो जाएगा। Popular scientist can make a popular scientist can make a zoo, ठीक है, zoo in the, in the, बस अभी सुनते रहो, in the low humid country more satisfactorily.
क्या समझे? ये मैम आपने क्या लिख दिया? क्या लिखा है मैंने कि popular scientist can make a zoo in the low humid country more satisfactorily. अगर इससे आपने, अगर इसको आपने ध्यान से पढ़ लिया है तो अब आप बहुत अच्छे से रिएक्टिविटी सीरीज को लिख पा रहे होगे। कैसे मैम बताइए जरा। रिएक्टिविटी सीरीज को याद करना है, ये ट्रिक याद कर लो, बहुत फटाफट से याद हो जाएगी आपको रिएक्टिविटी सीरीज। और लेकिन उससे पहले आपको ये पता करना पड़ेगा कि इसका मतलब क्या है। तो देखो इधर, अब हम इसके निमोनिक्स में हमने जो लिया है किसके लिए क्या रिप्रेजेंट होता है वो लिख देते हैं। तो पॉपुलर पी फॉर पोटेशियम, तो हम यहाँ यहाँ पर के लिख देंगे। साइंटिस्ट एस फॉर सोडियम, तो यहाँ पर एन ए लिख दिया मैंने। सी, सी फॉर कैल्शियम हो गया, एम फॉर मैग्नीशियम हो गया, ए फॉर एल्यूमिनियम हो गया, जेड फॉर जिंक हो गया, आई फॉर आई किसके लिए रिप्रेजेंट हो जाएगा बेटा, आयरन एफ ई होता है, आयरन आई से तो एफ ई हो जाएगा। और इन दी टी, टिन की बात हो रही है तो एस एन हो गया हमारा ये। लो ह्यूमिड एल है तो लेड यानी कि पी बी हो गया, और ह्यूमिड यानी कि एच है तो हाइड्रोजन हो गया। इसके बाद कंट्री सी सी यू हो गया, और एम, एम फॉर मरकरी यानी कि एच जी हो गया, और इसके बाद में एस है यानी कि सिल्वर, सेटिस्फैक्टरली यानी कि सिल्वर, तो एस के लिए हो जाएगा हमारा ए जी। अब ये मैंने वो एलिमेंट्स आपको याद दिला दिए जो रिएक्टिविटी सीरीज में अगर आपने याद कर लिया तो पूरी रिएक्टिविटी सीरीज याद ही हो गई एक तरीके से, और इसके बाद में आप समझ जाओगे कौन किसके ऊपर आता है कौन किसके नीचे। तो रिएक्टिविटी सीरीज कहती है कि डिक्रीजिंग ऑर्डर में जो मेटल्स यहाँ पर अरेंज होते हैं वो अपनी डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग होते हैं। जो मेटल हाईली रिएक्टिव होता है वो डिस्प्लेस कर देगा लेस रिएक्टिव मेटल को। ऐसा कह, कौन कहता है? ऐसा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहती है कि more reactive element, more reactive metal displaces the less reactive metal. ठीक है, रिएक्टिविटी सीरीज की ये जो ट्रिक है बहुत ही धांसू टाइप है, तो आप एक बार याद जरूर कर लेना। अब देखो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन हमारा दिया गया था कि NaCl solution and copper metal। तो NaCl solution यानी कि सोडियम की बात हो रही है और कॉपर मेटल की बात हो रही है। हम सब जानते हैं कि कॉपर बेटा नीचे आता है, सोडियम ऊपर आता है। ये जो sodium, potassium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, ये हाईली रिएक्टिव होते हैं, ये ऊपर आते हैं। फिर नीचे लेस रिएक्टिव आ गए, फिर पीबी तक, और हाइड्रोजन से नीचे वाले लीस्ट रिएक्टिव होते हैं, तो कॉपर एचजी, कॉपर बहुत नीचे आ रहा है। ठीक है, तो बेटा यहाँ पर सोडियम ये वाली जो रिएक्शन है ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बिल्कुल नहीं देगी, क्योंकि ये जो सोडियम है वो हाईली रिएक्टिव है as compare to the copper. अब आगे देखते हैं AgNO3 यानी कि Ag solution है, AgNO3 का एंड कॉपर मेटल दिया हुआ है। तो हम जानते हैं कि जो Ag यानी कि सिल्वर है वो बहुत नीचे आता है और कॉपर उसके ऊपर आता है, तो ये हमें डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन देगा। इसके बाद Al2SO4 का whole thrice solution and magnesium metal दिया हुआ है। हम जानते हैं कि magnesium metal is the reactive in nature, ठीक है, तो मैग्नीशियम क्योंकि ऊपर आता है हमें पता है मोर रिएक्टिव है, एल्यूमिनियम इसके नीचे आता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो ये वाली रिएक्शन है वो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जरूर देगी। फिर लास्ट ऑप्शन पे आ जाते हैं ZnSO4 solution and iron metal. ZnSO4 यानी कि जिंक की बात हो रही है और यहाँ पर जो मेटल लिया हुआ है वो है आयरन। आयरन आता है इसके नीचे, इसलिए क्योंकि ये ज्यादा रिएक्टिव है तो इसको डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा, तो इसलिए ये भी नहीं देगा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो कौन कौन से ऐसे हमारे जो रिएक्शन है वो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन देंगे, तो हमारे जो AgNO3 solution है कॉपर मेटल के साथ में ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन देगा, साथ में जो Al2SO4 का होल थ्राइस सोल्यूशन है और जो मैग्नीशियम मेटल है ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन देगा। तो इससे हमने ये समझ लिया कि हमारा option number second and the third, second and third ये हमारा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ठीक है, तो option number B is the correct option, right. ये क्लियर है? अच्छा, अब इसके बाद हम बढ़ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि which of the following reaction is a neutralisation reaction. इनमें से कौन सी रिएक्शन न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है, तो देख करके समझते हैं भाई न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या होती है, पहले ये समझ लिया जाए। एक ऐसी रिएक्शन जिसमें एसिड एंड बेस कंबाइन करते हैं और एज अ प्रोडक्ट हमें वाटर एंड सॉल्ट मिलता है। तो इनमें से कौन सा ऐसा रिएक्शन है, तो four N A plus O two gives N A two O, ये नहीं होगा, इसमें कहीं पे भी कोई ना एसिड है ना कोई बेस है, ठीक है। Fe और HCl, यहाँ पर मेटल और एसिड की बात हो रही है, ये भी नहीं होगा। MgO plus H two H two O, तो ये भी नहीं होगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड के साथ में वाटर का रिएक्शन हो रहा है। अब यहाँ पर HNO3 और NaOH दे दिया है। H, HNO3 यानी कि नाइट्रिक एसिड, ये एक एसिड है और ये एक बेस है, तो बेटा और यहाँ पर ये सॉल्ट बना रहा है और वाटर बना रहा है, तो हमारी जो करेक्ट रिएक्शन हो जाएगी वो ये होगी, option D is the correct option. समझ गए आप? बढ़ जाते हैं आगे। क्वेश्चन फाइव क्या कह रहा है, the pair which will show displacement reaction is R. इनमें से कौन सा पेयर जो है वो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन शो करता है? तो उस बार उस इससे पहले हमें यही क्वेश्चन शायद दिया हुआ था और कुछ इस फॉर्म में दिया था, सेम ही था क्या? चलो तो मे भी शायद सेम क्वेश्चन ये आपका रिपीट हुआ है। ये क्वेश्चन पता है आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको इग्नोर नहीं करना है, रिएक्टिविटी सीरीज को याद कर लेना है। इस ट्रिक से याद कर लोगे बहुत आसानी से याद हो जाएगी रिएक्टिविटी सीरीज। तो ये आप एक बार फिर से करके देखना। आगे बढ़ जाते हैं, इसमें आपको जो क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया है वो है calcium oxide reacts vigorously with water to produce slaked lime. Calcium oxide यानी कि CaO water से रिएक्शन करता है। क्या रिएक्शन होती है? CaO plus H two O gives CaOH का होल ट्वाइस प्लस और क्या देगा ये भाई, जब CaOH का होल ट्वाइस बनता है तो यहाँ पर हीट बहुत ज्यादा रिलीज होती है। अब बात कर लेते हैं अपने कि रिएक्शन की, कि हमसे पूछा क्या गया है। इन्होंने कहा है कि the reaction, this reaction can be classified as, इस रिएक्शन को कैसे क्लासीफाई करेंगे?
तो हमें पता है जब कैल्शियम ऑक्साइड को हम वाटर के साथ में रिएक्शन करवाते हैं तो ये स्लेक्ड लाइम देता है, यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, सब जानते हैं। ये कैसी रिएक्शन है? ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है या ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। बेटा जब ये रिएक्शन होती है तो बहुत ज्यादा लॉट ऑफ हीट जो है वो रिलीज होती है। वहीं जब CaO बनता है, यानी कि CaCO3 से जो आपका CaO प्लस CO2 बनता है, इसमें हीट चाहिए होती है, ये एंडोथर्मिक रिएक्शन होती है, एंडोथर्मिक रिएक्शन होती है, ठीक है। तो ऐसी रिएक्शन को एंडोथर्मिक कहते हैं जिसमें हमें हीट एब्जॉर्ब करनी पड़ती है, मतलब लाइक रिएक्शन को हीट चाहिए होती है। और ऐसी रिएक्शन जिसमें हीट रिलीज होती है that is called exothermic reaction. तो ये किस टाइप की रिएक्शन हो गई बेटा? ये एंडोथर्मिक रिएक्शन हो गई। बेटा ध्यान रखना कि ये फर्स्ट स्टेप होती है, देन ये सेकंड स्टेप होती है। ये आपको रिएक्शन वन और टू याद कर लो, रट लो, ये बहुत बार पूछी गई है। ये लाइमस्टोन का ब्रेकडाउन होना कैल्शियम कार्बोनेट का, फिर यहाँ पर जो क्विक लाइम है वो कन्वर्ट हो रहा है किसमें? स्लेक्ड लाइम में, जिसको हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी बोलते हैं, ठीक है। आई होप समझ गए होंगे। तो option C is the correct option. अच्छा, यहाँ पर ना आपको ऑप्शन कुछ ऐसे दिए हुए हैं, ऑप्शंस अभी मेरे सामने आए, इसको हटा दूं मैं, ठीक है। ऑप्शन कुछ ऐसे दिए हुए हैं बेटा, कैसे कि A and C, C and D, इसका मतलब हम किसी और एक ऑप्शन को भी हम चुन सकते हैं जो इससे रिलेट करता होगा। जैसे हम जानते हैं कि एंडोथर्मिक रिएक्शन तो है ही ये, साथ में हो क्या रहा है इस रिएक्शन में, मतलब CaOH को होल ट्वाइस कब बन रहा था, जब CaO ने H2O के साथ में कंबाइन किया, तो एक रिएक्शन ये कैसी हो गई, ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन भी हो गई, combine together and then they form the CaOH का होल ट्वाइस, जो कि एक्सोथर्म एंडोथर्मिक भी है और कॉम्बिनेशन रिएक्शन भी दे रहा है। तो option D is the correct option, जिसमें A and B is the A and B क्या दिया हुआ है यहाँ पे, A and B exothermic reaction, माफ करना बेटा यहाँ पर एंडोथर्मिक मैंने बोला था, ये तो एक्सोथर्मिक थी, हमने बोला था ना एक्सोथर्मिक रिएक्शन, मैंने एंडो को टिक कर दिया, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी ना। अभी मैंने बोला कि CaCO3 के लिए ब्रेकडाउन के लिए उसके उसको हीट चाहिए है, तो वो एंडोथर्मिक रिएक्शन है, ये देखो मैंने लिखा, ठीक है। और जो हमारा जो CaO है वो H2O के साथ में जब रिएक्ट कर रहा था तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाया और खूब हीट जो है वो दी, तो इससे क्या हमें पता चला, ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन तो है ही, साथ में एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है, एंडोथर्मिक टिक हो गया था। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। हमें दिया है why When hydrogen sulphide H2S gas is pass through a blue solution of copper sulphate यानी कि C U S O C U S O four, तो यहाँ पर दिया है black precipitate of copper sulphide यानी कि सी यू एस का जो है वो ब्लैक प्रेसिपिटेट मिलता है और साथ में सल्फ्यूरिक एसिड फॉर्म होता है। ये रिएक्शन बहुत अच्छी रिएक्शन है, अलग अलग तरीके से पूछी जाती है। तो कह रहे हैं ये रिएक्शन किसका एग्जाम्पल है, एक चार ऑप्शन दे दिए हैं, तो पहले रिएक्शन को समझ लें और क्लियर हो जाएगा हमारे लिए। रिएक्शन है कुछ इस तरीके से कि बेटा जब एच टू एस गैस जो है हाइड्रोजन सल्फाइड गैस पास करवाई जाती है over over the blue solution of copper sulphate, तो दोनों कंबाइन करके क्या देते हैं, सी यू एस देते हैं, कॉपर सल्फाइड, जिसका ब्लैक प्रेसिपिटेट बनता है, ठीक है, और साथ में H two S O four जो है वो बनता है। This is not the balance reaction, हम लोग अभी बस रिएक्शन की बात कर रहे हैं, बैलेंसिंग वगैरह वो आगे की बातें हैं। तो इस Question में हमसे पूछा है कि ये किस टाइप की रिएक्शन है। रिएक्शन हमने लिख ली है, कह रहे हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, डीकम्पोजिशन रिएक्शन है या डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। तो अगर हम देखें यहाँ पर ध्यान से तो कॉपर जो कि सल्फेट के सल्फेट आयन के साथ में था वो अभी किसके साथ में है, सल्फर के साथ में है, और जो हाइड्रोजन है वो सल्फर के साथ में था, अभी वो किसके साथ में है, सल्फेट आयन के साथ में है। तो यहाँ पर एक्सचेंज हुआ, और एक्सचेंज का मतलब क्या होता है, एक्सचेंज का मतलब होता है कि उसने डिस्प्लेस किया है, लेकिन कितने टाइम्स में हुआ भाई, हाइड्रोजन भी डिस्प्लेस कर रहा है, कॉपर भी डिस्प्लेस कर रहा है, तो डबल टाइम डिस्प्लेसमेंट हुआ। तो double time of exchange of ion इस आ, ये शो करता है कि ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। इस रिएक्शन को बहुत ध्यान से आप याद कर लेंगे। आगे बढ़ जाते हैं बेटा, और यहाँ पर Question एट हमें क्या कह रहा है, Question नंबर एट हमसे हमें दिया गया है, और Question नंबर एट में पूछा गया है कि वेट अ मिनट, कि in a double displacement reaction, ठीक है, in a double displacement reaction such as the reaction between sodium sulphate solution and barium chloride, ठीक है, कह रहे हैं exchange of atom take place, exchange of ion takes place, precipitate is produced, insoluble salt is produced. ये जो रिएक्शन है, कौन सी reaction, double displacement reaction of the किसकी, सोडियम सल्फेट की, सोडियम सल्फेट Na2SO4। मैं पूरी रिएक्शन लिखती हूँ, इसे याद जरूर कर लेना। और साथ में बेरियम क्लोराइड है BaCl2C। तो ये जब कंबाइन करते हैं आपस में बेटा तो बनाते क्या है पहले वो समझते हैं। BaSO4 बनाते हैं जो कि एक वाइट कलर प्रेसिपिटेट होता है, वाइट पीपीटी, ठीक है, और साथ में NaCl जो है हमारा निकल जाता है, मतलब बन जाता है। अब इस रिएक्शन में, ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, पहली बात। दूसरी बात कि इस रिएक्शन में हुआ क्या, इस रिएक्शन में एक्चुअल में Na2SO4 था जो कि अब NaCl बन चुका है, यानी कि सोडियम के साथ में क्लोरीन, क्लोराइड आयन आ चुका है और Ba बेरियम के साथ में सल्फेट आयन जा चुका है। तो इससे हमें ये पता चला कि यहाँ पर आयंस का एक्सचेंज तो हुआ है, आयन एक्सचेंज हुए हैं। दूसरी बात हमें ये समझ में आती है कि भाई प्रेसिपिटेट भी फॉर्म हुआ है। और तीसरी बात हमें ये समझ में आती है कि यहाँ पर जो प्रेसिपिटेट है उसको बोलते क्या है, उसको बोलते हैं इनसॉल्युबल, इनसॉल्युबल पार्ट या इनसॉल्युबल सब्सटेंस या सोल्यूशन, माफ करना सोल्यूशन नहीं बोलेंगे, सॉल्ट बोल सकते हैं या पार्ट बोल सकते हैं। तो इनसॉल्युबल पार्ट या इनसॉल्युबल सॉल्ट जो है वो बनता है, ठीक है, जिसको हम सॉलिड रेसिड्यू कहते हैं। तो इससे हमें ये पता चल गया कि यहाँ पर option number D insoluble salt is produced, option number A precipitate is formed, option number B exchange of ion take place. ये तीन ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएँगे। और exchange of atom take place ये बिल्कुल गलत है, एटम्स का एक्सचेंज नहीं हो रहा है, आयंस का एक्सचेंज हो रहा है। SO4 2 negative exchange कर रहा है किसके साथ में, किसके साथ में एक्सचेंज कर रहा है भाई, बेरियम के साथ में चला जा रहा है, सोडियम के साथ में क्लोराइड आयन चला आ रहा है। तो इस तरीके से एक्सचेंज ऑफ आयन हो रहा है, ठीक है, डबल टाइम हो रहा है। तो हमें इतना समझ में आ गया कि हमारा जो option number B C D है वो सही हो जाएँगे, यानी कि ऑप्शन नंबर डी टोटली जो है हमारा करेक्ट है। अब आगे बढ़ जाते हैं, इसी के साथ में क्वेश्चन नंबर 9 हमसे पूछ रहा है कि which of the following reaction is an endothermic reaction. इनमें से कौन सी रिएक्शन एंडोथर्मिक रिएक्शन है? एंडोथर्मिक रिएक्शन कौन सी रिएक्शंस होती हैं? मैंने बताया था कि ऐसी रिएक्शन जिनमें हीट जो है इवॉल्व होती है, यानी कि ऐसी रिएक्शन जिनमें उनके होने के लिए या किसी सब्सटेंस के ब्रेकडाउन के लिए क्या चाहिए होती है, हीट चाहिए होती है। तो ऐसी रिएक्शन को हम क्या कहते हैं, एंडोथर्मिक रिएक्शंस। अब इसके लिए हमें चार ऑप्शंस दिए, burning of a coal, decomposition of a vegetable matter into compost, process of respiration, decomposition of calcium carbonate to form quick lime and carbon dioxide. अब बच्चों ये हमारे लिए देखो कितना आसान हो गया समझना, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चंस, मतलब 7-8 क्वेश्चंस अभी तक हम लगा चुके हैं, उसमें हमें 9 वाले क्वेश्चन के लिए कितनी हिंट मिल रही है। देखो बर्निंग ऑफ कोल किसी भी तरीके से इसमें जो है एंडोथर्मिक रिएक्शन नहीं है, ये बर्निंग है, just a combustion reaction, it's a combustion reaction, right. Second is decomposition of vegetable matter into compost, वहाँ तो हीट रिलीज होती है, that is the exothermic reaction we can say. C option कहता है कि process of respiration, heat is releases, heat release, तो यहाँ पर क्या होता है, हीट जब रिलीज होती है तो it is also exothermic reaction.
right? Decomposition of calcium carbonate to form quicklime and carbon, carbon dioxide. This is very correct because calcium CaCO3 plus uh, sorry CaCO3 is decomposes into the CaCO3 will decompose into the CaO plus H uh, carbon dioxide. So CaCO3 limestone will decomposes into calcium oxide which is the quicklime हम कहते हैं एंड कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये जो हमारा रिएक्शन है वो साफ ये दिखा रहा है कि यहाँ पर हीट जो है इवॉल्व हुई है, हीट चाहिए थी होने के लिए, तो ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है। So option number D is the correct option. ठीक है, क्लियर है? ठीक है, तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ which is question number 10। अब क्वेश्चन नंबर 10 में क्या दिया हुआ है बेटा? The following reaction is an example of. अब रिएक्शन क्या है पहले इसको हम ध्यान से समझ लें। अगर रिएक्शन हमारे पास में दी है four N H three O two five O two के साथ में कंबाइन कर रहा है और बना रहा है नाइट्रोजन, यहाँ पर दिया है एन ओ और यहाँ पर दिया है एच टू ओ। इस रिएक्शन को अगर हमने ध्यान से देख लिया तो हम ये बता पाएंगे कि ये किसका एग्जाम्पल है। फर्स्ट हमें ऑप्शन दिया है डिस्प्लेसमेंट, सेकंड दिया है कॉम्बिनेशन, थर्ड दिया है रिडॉक्स और फोर्थ दिया है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। क्यों ना हम इसको थोड़ा सा समझ लें रिएक्शन को, जिससे हम अच्छे से आंसर कर पाए। बेटा आप देख रहे हो कि जो N H three, N H three है वो O2 के साथ में कंबाइन होकर के NO और साथ में H2O बना रहा है। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना, सबसे पहले तो NH3 और O2 कंबाइन हो रहे हैं, ठीक है, और NO और H2O बना रहे हैं। अब यहाँ पर एक बात समझो जरा, नाइट्रोजन यहाँ पर एज अ प्रोडक्ट ऑक्सीजन के साथ में है, ठीक है, NO बना रहा है, तो हम कह सकते हैं ऑक्सीडेशन हुआ है। ऑक्सीजन यहाँ पर एडिशन हुआ है हाइड्रोजन का, तो रिडक्शन हुआ है। तो जहां पर ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों मिले वो रिडॉक्स रिएक्शन है। तो फर्स्ट हमें ये तो समझ में आ गया ये रिडॉक्स रिएक्शन है। लेट मी एक्सप्लेन अगेन। जहां पर ऑक्सीजन का एडिशन होता है वहां पर ऑक्सीडेशन, यहाँ जहां पर हाइड्रोजन का एडिशन होता है वहां पर रिडक्शन, और यहाँ पर वही हुआ, तो रिडॉक्स रिएक्शन हो गया। दूसरी चीज ये हुई कि जो हमारा नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन यहाँ पर एज अ प्रोडक्ट NO बना रहा है, आई मीन NH3 यहाँ पर था और इसमें जो नाइट्रोजन है वो नाइट्रोजन यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ आ गया, और यहाँ पर जो हाइड्रोजन है, ठीक है, वो हाइड्रोजन एज अ प्रोडक्ट कहाँ पर आ गया, किसके साथ में, ऑक्सीजन के साथ में आ गया। तो इसमें जो O2 यहाँ पर 5O2 और यहाँ पर 4NH3 दिया हुआ है, तो यहाँ पर जो ऑक्सीजन है वो ऑक्सीजन एक बार मतलब हाइड्रोजन के साथ में कंबाइन करके चला गया, एज अ प्रोडक्ट H2O बना लिया, और यहाँ पर जो नाइट्रोजन है वो इस ऑक्सीजन के साथ में कंबाइन करके कहाँ चला गया, हाइड्रोजन के साथ में। तो एक्चुअल में हुआ क्या, डिस्प्लेसमेंट हुआ। डिस्प्लेसमेंट हुआ या नहीं भाई? नाइट्रोजन के साथ में हाइड्रोजन ने अपनी जगह चेंज करी, किसके साथ एक्सचेंज किया, ऑक्सीजन के साथ में एक्सचेंज किया, हाइड्रोजन को किसने डिस्प्लेस कर दिया? ऑक्सीजन ने डिस्प्लेस कर दिया। तो क्या सिंपली हम कह सकते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है? जी बिल्कुल है मैम, तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाएगी। दो ऑप्शन हमारे यहाँ पर सही हो रहे हैं, ऑप्शन में मैं ऐसे ही गिवन भी है, one and four, second and third, first and third, third and fourth. तो फर्स्ट एंड थर्ड कहीं पर दिया है, हाँ दिया है, option number C is the correct option. यहां तक आपको कोई problem? I hope question number ten आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन हमसे बोला गया है कि three beakers labelled as A B C each containing 25 ml of water were taken. A small amount of NaOH, anhydrous CuSO4 and NaCl were added to the beaker A, B, C respectively. यहाँ तक समझ लिया क्वेश्चन? तीन बीकर हैं, उसको हमने नाम दे दिया A, B, C, उसको हमने नाम दे दिया A, B, C. This is A, this is B and this is C. Let assume. तो 25 ml of water were taken, इसमें 25 ml of water जो है हमने ऑलरेडी ले रखा है, ठीक है। दिया है स्मॉल अमाउंट ऑफ NaOH, ठीक है, small amount of NaOH, anhydrous CuSO4, NaCl were added to the beaker ABC respectively. तो A में NaOH, इसमें हमने देखा कि एनहाइड्रस क्या डाला गया है, CuSO4, and in this beaker we are adding NaCl, right. तो आगे हमें दिया है it was observed that there was there was an increase in temperature of the solution contained in beaker A and B. A and B में मैंने देखा कि जब ऐड किया गया सोल्यूशन तो there is increase in both of the speaker, both of the beaker, ठीक है। तो यहाँ पर टेम्परेचर जो है, टेम्परेचर इंक्रीज हुआ है। आगे दिया whereas in case of beaker C the temperature of the solution falls, यहाँ पर टेम्परेचर फॉल हुआ है। तो which one of the following statement या स्टेटमेंट्स आर करेक्ट? तो यहाँ पर दिया है in a beaker A and B exothermic process has occurred, और इसी तरीके से आगे दिए हुए हैं दो सेकंड थर्ड फोर्थ में स्टेटमेंट। तो लेट मी एक्सप्लेन यू कि सीधी सी हमें एक चीज तो पता ही है ना कि कहीं पर टेम्परेचर बढ़ा इसका मतलब क्या हुआ, हीट रिलीज हुई होगी, और कहीं पर टेम्परेचर घटा इसका मतलब क्या हुआ कि हीट जो है आपकी, जो हीट थी, मतलब जो कोई आपका कह सकते हैं जो सब्सटेंस था उसको हीट की जरूरत थी, उसने हीट ली, ब्रेकडाउन हुआ, अब उसका टेम्परेचर ऑलरेडी कैसा हो चुका है, फॉल हो चुका है। तो भाई यहाँ पर एक्सोथर्मिक प्रोसेस हो गई, सिंपल एक्सोथर्मिक हो गई, और यहाँ पे इंडोथर्मिक हो गई।
एंडोथर्मिक हो गई। फिर से मैं एक्सप्लेन कर दूं कि ए एंड बी का टेम्परेचर बढ़ा, यानी कि यहाँ पर हीट रिलीज हुई है, तभी तो जब आप बीकर को मे बी अगर आप टच करो तो वो हॉट फील होगा। NaCl जहां पर ऐड हुआ है वाटर में, वहां पर आप कह रहे हो कि हीट जो है, आई मीन जो टेम्परेचर है वो फॉल हुआ है। दैट मीन कि जो वाटर है, वाटर से Na वाटर रिएक्शन होने के लिए जो सब्सटेंस है उसने वाटर से हीट ली होगी। तो अब अगर हम क्या करेंगे, उसको टच करेंगे तो क्या हुआ होगा, वो ठंडा हो गया होगा, टेम्परेचर डाउन हो गया होगा। ठीक है, तो क्या ऐसा हमें दिया हुआ है कि ए बी में एक्सोथर्मिक और सी में एंडो। देखते हैं, यहाँ पर हमें दिया है in a beaker A and B exothermic has occurred, okay ठीक है ये सही है। In a beaker A and B endothermic, नहीं गलत। In a beaker C exothermic process, no. In a beaker C endothermic process has occurred. तो फर्स्ट एंड फोर हमारा, फर्स्ट एंड फोर हमारा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। You can take a screenshot of it because आगे थोड़ा सा हौच पौच होने वाला है। देखो यहाँ पर, यहाँ पर हमें ऑप्शन नंबर वन एंड फोर दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। दिख रहा है ना, मैं हटाना नहीं चाह रही हूँ। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं, option number C is correct. तो Question नंबर ट्वेल्व की तरफ चलते हैं। Question ट्वेल्व हमें गिवन है कि a dilute ferrous sulphate solution, dilute ferrous sulfate solution was gradually added to the beaker containing acidified permanganate solution. ठीक है, the light purple color of the solution fades and finally disappear. Which of the following is the correct explanation of the observation? देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि K M N O four जो होता है is a like a very good oxidizing agent, oxidizing agent. तो ये जब आपका जो K M N O four है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, जब ये डाइल्यूट फेरस सल्फेट के साथ में, ठीक है, फेरस सल्फेट के साथ में रिएक्शन करता है तो बेटा ये उसको उसको ऑक्सीडाइज कर देगा और इसको कन्वर्ट कर देगा F E two S O four में। किसमें कन्वर्ट कर देगा? F E two S O four में कन्वर्ट कर देगा, ऑक्सीडाइज करके इट विल कन्वर्टेड, ठीक है, it will convert into the F E two S O four. क्यों हुआ ऐसा? Because it is a oxidizing agent, और साथ में खुद फेड हो जाएगा because it is not so much stable. तो इसका जो कलर है वो पहले फेड होगा फिर एकदम से कलरलेस हो जाएगा। अब देखते हैं ऑप्शन में क्या गिवन है। ऑप्शन कहता है K M N O four is an oxidizing agent, it oxidizes F E S O four, बिल्कुल ठीक बात। F E S O four act as an oxidizing agent and oxidizes K M N O four, no. The color disappears due to dilution, no reaction is involved. Then K M N O four is an unstable compound and decomposes in the presence of F E S O four to a colorless compound. Yes, it is a it is an unstable compound as I have told you. So option number A and D is the correct option. Option number A and D is the correct option. यहाँ पर हमें दिया है, let me एक बार फिर से रीड करने दो। Option number A is correct. Okay, देखते हैं। KMnO4 is an unstable compound and decomposes in presence of S V S O, FeSO4 to a colorless compound. ठीक है, बिल्कुल ठीक बताया मैंने आपको। यहाँ पर ऑप्शन इस तरीके से गिवन है। ऑप्शन नंबर ए आपको दिया होगा कि, अ, option number A is like something like ऐसा दिया होगा, एक मिनट, एक मिनट बस। Number 1 A and D, number 2 कुछ और दे रखा होगा B and C, number 3 कुछ और दे रखा होगा समथिंग, एंड 4 कुछ और दे, दे रखा होगा समथिंग। तो आपका ए एंड डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। के एम एन ओ फोर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, फिर से मैं बता दूं ऑक्सीडाइज कर देगा F E S O four को। के एम एन ओ फोर एक अनस्टेबल कंपाउंड है, डिकम्पोज होगा in the presence of F E S O four to colourless compound में, सही है बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं question number 13। A student took sodium sulphate solution in a test tube and added barium chloride. क्या बोला गया है, एक स्टूडेंट है जिसने, जिसने क्या किया, बेरियम सल्फेट BaSO4 का सोल्यूशन जो है, आ, ओके, Na2 sodium sulphate है ना, Na2SO4 का सोल्यूशन किसी बीकर में उसने डाला है एंड, अ, एक टेस्ट ट्यूब में डाला है एंड ऐड किया है उसमें बेरियम क्लोराइड, उसने उसमें BaCl2 add कर दिया है। तो आपको पता है इससे हमें क्या मिलता है, इससे हमें बेरियम सल्फेट का प्रेसिपिटेट मिलता है, पीछे बताया था व्हाइट कलर का, ठीक है, और साथ में NaCl बन जाता है। तो हमसे पूछा है grey B S O four, B A two S O four बनेगा, the colour of molecular formula, the colour and the molecular formula of the insoluble substance क्या होगा, तो grey B A two S O four, yellow white, white वाला होगा वाइट B S O four, ठीक है, B A two S O four तो होगा नहीं, B A S O four का होल टाइज और फिर कलर भी गलत दे रखा है, तो ये होगा हमारा white and B A S O four is the correct option. ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। ऑप्शन नंबर, अ, Question नंबर 14 दिया है, it is important to balance the chemical equation to satisfy the law of conservation of mass. आपने पढ़ा होगा law of conservation of mass. Which of the following statement of the law is incorrect? Incorrect बताना है बेटा, ध्यान रहे। Law of conserve of mass क्या कहता है? Law of conservation of mass कहता है कि किसी भी रिएक्शन, किसी भी रिएक्शन में जो रिएक्टेंट का मास होता है और जो प्रोडक्ट का मास होता है बेटा वो बराबर होता है, ठीक है, बराबर होना चाहिए या बराबर होता है। तो ये law of conservation of mass कहता है। और ये एक और स्टेटमेंट देता है कि mass can neither be created nor be destroyed. अब यहाँ पर हमें इनकरेक्ट बताना है, तो देख लेते हैं भाई कौन सा इनकरेक्ट है। The total mass of the element present in the reactant is equal to the total mass of the element present in the product, बिल्कुल सही बात बोली है। The number of atom of each element remain the same before and after a chemical reaction, बिल्कुल सही बात बोली है। नंबर ऑफ एटम सेम मतलब कि mass same.
सी ऑप्शन कहता है the chemical composition of a reactant, chemical composition of the reactant is the same before and after the reaction. ये गलत है, केमिकल कंपोजिशन चेंज हो जाएगा बिकॉज जब कोई भी प्रोडक्ट, कोई भी सब्सटेंस दो जब एक दूसरे से कंबाइन होते हैं और कुछ नया फॉर्म करते हैं तो बेटा उनका केमिकल कंपोजिशन चेंज हो जाता है, बिकॉज जो ओल्डर बॉन्ड होते हैं केमिकल बॉन्ड वो टूटते हैं और नए बॉन्ड बनते हैं और इससे केमिकल कंपोजिशन चेंज होता है। आगे दिया है तो ये वाला हमारा सही हो जाएगा, आगे तो फिर बात सही लिखी होगी, mass can neither be created nor be destroyed, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 दिया है, Reema took a 5 ml of lead nitrate solution in a beaker and add approximately 4 ml of potassium iodide solution to it. What would she observe? तो हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि हम क्या ऑब्जर्व कर पा रहे हैं। देखो लेड नाइट्रेट की बात हो रही है, यानी कि PbNO3 का होल ट्वाइस, और कह रहे हैं किसी बीकर में रीमा ने लिया और उसमें अप्रोक्सीमेटली 4 ml जो है पोटेशियम आयोडाइड मिला दिया, KI2 मिला दिया। तो कह रहे हैं कि व्हाट व्हाट शी ऑब्जर्व, क्या ऑब्जर्व करेगी, व्हाट वुड शी ऑब्जर्व? देखो क्या ऑब्जर्व करेगी, पोटेशियम लेड नाइट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड में एक रिएक्शन होती है बहुत खास सी कि यहाँ पर जो है PbI2 बन जाता है और साथ में जो आपका है KNO3 बन जाता है। ये जो PbI2 है बेटा, मैं आपको बता दूं आपकी नॉलेज के लिए कि ये बनता है एक प्रेसिपिटेट, ठीक है, ये प्रेसिपिटेट बनाता है, PPT फॉर्म करता है PbI2, और इसमें हम देखते हैं कि प्रेसिपिटेशन रिएक्शन तो है ही, साथ में डबल एक्सचेंज ऑफ आयंस भी हो रहा है, यानी कि ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। अब देखते हैं क्या दिया है। The solution turn red, yellow precipitate was formed, white precipitate was formed, the reaction mixture become hot. मतलब डबल एक्सचेंज जैसा कुछ नहीं दिया है, लेकिन हाँ एक बात बिल्कुल सही लिख दी है कि यहाँ पर प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा, लेकिन मैम कलर भी दिया है बेटा, yellow precipitate was formed, yellow colour का प्रेसिपिटेट जो है ना वो फॉर्म हो जाता है, ठीक है, याद रखोगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसी रिएक्शंस प्लीज याद रखो। आगे बढ़ जाते हैं ऑप्शन नंबर बी के साथ में करेक्ट करते हुए क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। क्वेश्चन 16 कहता है कि some reaction require condition like specific temperature, pressure, है ना, टेम्परेचर बढ़ा घटा, प्रेशर बढ़ाया घटाया, वो सब आपको एरो के ऊपर लिखना रहता है, ठीक है। While writing chemical equation for such reaction where are these condition usually mentioned? बहुत इजी सा क्वेश्चन है, लेकिन हाँ पूछा तो गया है। तो अबव द एरो, अभी तो मैंने बोला अबव द एरो, बिल्कुल सही हो गया ये। आगे बढ़ जाते हैं, क्यों टाइम वेस्ट करना। क्वेश्चन नंबर 17 क्या है? क्वेश्चन 17 है कि SnO2 H2O के साथ में रिएक्ट कर रहा है और इस तरीके से रिएक्शन दी है और W X Y Z, W X Y Z ये तीन सिंबल लगाए गए हैं एज अ कोफिशिएंट, मतलब यानी कि कितना अमाउंट लिया है वो बताना है। For which of the following values W X Y Z will the equation above the balance. अच्छा बैलेंस करना है हमें और हमें चार ऑप्शंस दे दिए, ठीक है। अभी हम इस पर ध्यान देते हैं तो W यहीं पर ही अगर कर ले, यहाँ पर करते हैं, चलो W S N O two plus X H two gives Y S N plus Z H two O. चलिए जी काम शुरू करते हैं, बैलेंस करना है। बहुत सीखा होगा आपने जब चैप्टर पढ़ा होगा, खूब बैलेंस किया होगा। एस एन ओ टू है, डब्ल्यू दिया है, एच टू और एक्स दिया है, एच टू जेड के साथ में है, ओ जेड के साथ में है, एस एन वाई के साथ में है। बेटा जेड जो है और यहाँ पर जो एक्स है इसको हमें पहले बैलेंस करवाना होगा। यहाँ पर टू है, यहाँ पर भी हाइड्रोजन टू है। अगर हम यहाँ पर एक्स की जगह पर टू लिख दें और यहाँ पर जेड की जगह टू लिख दें तो हमारे हाइड्रोजन चार होंगे, बैलेंस रहेंगे। यहाँ पर ऑक्सीजन टू हो रहे हैं, यहाँ पर भी ऑक्सीजन टू ही है, तो ऑक्सीजन भी बैलेंस हो गए अपने आप। अब हम बात कर लेते हैं एस एन की। तो एस एन में आप अगर वन लिख दो और यहाँ पर वन लिख दो तो इससे वन लिखने से फायदा यह हुआ कि हमारा सब कुछ बैलेंस रहा। तो ये वन और ये वन, ये टू और ये टू, तो हमारा डब्लू कितना आया वन, एक्स कितना आया बेटा टू, वाई कितना आया बेटा वन और जेड कितना आया टू। तो W one, W one X two, different pen use करती हूँ, डब्लू वन एक्स टू ये दिया है, वाई वन जेड टू, ये वाला ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है, इस टाइप का क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आया है, आई थिंक दो हज़ार बाईस या दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बाईस में तो आया है मुझे याद है, ठीक है, और कई बार पहले भी इसी टाइप के पूछे गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, कह रहे हैं in which of the following the identity of initial substance remains unchanged. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, क्या आप जानते हो उसका आंसर बताइए भाई। कह रहे हैं in which of the following the identity of initial substance remain unchanged. किसी भी ऐसी रिएक्शन में इनिशियल सब्सटेंस में जिसकी आइडेंटिटी अनचेंज्ड रहे, मतलब चेंज ही ना हो, तो एक ऐसी रिएक्शन होती है, एक ऐसी टाइप की रिएक्शन होती है जिसमें केमिकल कंपोजिशन या कह सकते हैं जो इनिशियल आइडेंटिटी होती है वो चेंज नहीं होती है, उसको हम कहते हैं क्रिस्टलाइजेशन रिएक्शन। जो क्रिस्टलाइजेशन रिएक्शन होते हैं उसमें बस वाटर का अमाउंट साथ में ऐड हो जाता है, उनकी कोई भी, जैसे आपने देखा होगा C U S O four के साथ में dot ten H two O लग गया है ना, तो उससे केमिकल कंपोजिशन उसका चेंज नहीं होता है, इनिशियल सब्सटेंस चेंज नहीं होता है जो इनिशियल सब्सटेंस लिया था, ठीक है, ठीक है, इनिशियल सब्सटेंस चेंज नहीं होता, याद रखना इस स्टेटमेंट को। तो शायद यहाँ पर हाँ दिया है formation of crystals by process of crystallization, curdling of milk नहीं होगा, फर्मेंटेशन ऑफ ग्रेप्स नहीं होगा, डाइजेशन ऑफ फूड नहीं होगा, इनिशियल सब्सटेंस चेंज हो जाते हैं इन तीनों में, इसमें नहीं होगा, इसमें नहीं होगा। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो गया बिल्कुल। आगे बढ़ जाते हैं इसी के साथ में question number nineteen, second last question of this class, which one of the following processes involved chemical reaction. इनमें से कौन सी प्रोसेस केमिकल chemical reaction involve करती हैं? Storing of oxygen gas under pressure in a gas cylinder, liquefying of air, keeping petrol in a china dish in the in the open, okay, heating copper wire in the presence of air at a high temperature. हमसे पूछा क्या गया है, फिर से पढ़ लेते हैं question. Which of one of the following processes involve chemical reaction, जिसमें Chemical Reaction होती हुई हो। Chemical Reaction वही होगा जहां Chemical चेंज हो रहा होगा। तो इसमें तो केवल स्टेट चेंज हो रही है, सॉरी लिक्विफाइंग ऑफ एयर में केवल चेंज स्टेट, स्टेट का चेंज हो रहा है, होना देख रहे हैं। स्टोरिंग गैस, ठीक है, एलपीजी सिलेंडर में, ठीक है, ये भी अलग चीज है, बस उसको कम जगह में आपने स्टोर कर दिया। Keeping petrol in a china dish, this is not a right option. Option number D सही हो जाएगा, heating copper wire in the presence of high temperature. जब कॉपर को हाई टेम्परेचर पे याद रखना हीट किया जाता है तो ये कॉपर सेकंड ऑक्साइड में बेटा कन्वर्ट हो जाता है, याद रख सकते हो इतना। हो सकता है नेक्स्ट टाइम ये पूछ लें कि ये किसमें कन्वर्ट होगा, तो आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ। क्वेश्चन ट्वेंटी है कि in which of the following chemical equation the abbreviations, abbreviations वही ना, गैस के लिए जी और लिक्विड के लिए एल, एक्वस के लिए A Q, represent the correct state of the reactant and product involved at a reaction temperature, ठीक है। गिवन स्टेट, गिवन हमें जो Reactions हैं उनमें हमें देखना है कि किसमें राइट एब्रीविएशन दी हुई है, ठीक है। तो H2 लिक्विड में, O2 लिक्विड में, H2O गैस में, बिल्कुल गलत। H2 गैस में, O2 लिक्विड में, गलत। भाई H2 एक गैस है, हमें इतना पता है, ऑप्शन पे बाद में जाओ। O2 एक गैस है, जब दोनों कंबाइन होते हैं तो H2O का फॉर्मेशन करते हैं, बैलेंस नहीं है, उस पर ध्यान मत दो। ये होता है राइट जो एब्रीविएशन होता है। तो यहाँ पर हमारा गैस गैस लिक्विड, ये हमारा सही ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, सिंपल, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ठीक कर देना है। और इसी के साथ में हम लोगों ने चैप्टर नंबर वन के top 20 MCQs को कर लिया है सॉल्व। तो अब मुझे कमेंट में बताओ, क्या तुम्हें कॉन्फिडेंस फील हो रहा है? टॉप ट्वेंटी ऐसे क्वेश्चंस तुमने pyq प्रीवियस ईयर के लगाए हैं जिसमें जो पहले से ही पूछे जा चुके हैं, एक्सपेक्टेड हैं ये, तभी मैंने यहाँ पर आपको कराए हैं। अगर आप चाहते हो कि हम सेकंड चैप्टर पे आए और सेकंड चैप्टर के भी इसी तरीके से बढ़िया से क्वेश्चंस को हम सॉल्व करें यहाँ, तो कमेंट में जरूर बताओ मुझे और बोलो, अपनी बात रखो और मुझे बताओ कि हम और क्या ऐड कर सकते हैं और आपको क्या किस किस चीज़ की जरूरत है, ठीक है। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर के साथ में। Thank you so much, bye bye बच्चों।